Hello friends, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, डूइंग वेल, स्टडिंग वेल। दोस्तों, काफ़ी खुशी होती है जब uh, इतने सारे स्टूडेंट्स आपकी तारीफ़ करते हैं कमेंट्स में और कहते हैं कि अब तक के Grammar के सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हैं। तो बस इच्छा यही है कि आप लोग उस उन लेक्चर्स को बार बार देखते रहो और मेमोराइज करो सारे रूल्स को, ठीक है। बाकी आप लोग को जो भी एग्जाम में आने वाला है सब का सब आप लोग का Grammar का टाइप क्लियर किया जाएगा। ओके दोस्तों, आज आप लोग को मैं जो सिखाने वाला हूँ वो कुछ अलग है। आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देख रहे हो, आप लोग को यहाँ पर मैं आप लोगों को आज सिखाऊंगा चुगली कैसे करते हैं। चुगली करना सिखाऊंगा आप लोग को मैं आज, ठीक है। जैसे कि आप लोग को चुगली करना आता ही नहीं है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे आज, हम लोग चुगली करेंगे। ओके तो दोस्तों, चुगली कैसे करनी है? चुगली करनी तो बुरी बात है सर, आप क्यों सिखा रहे हैं हम लोग को? लेकिन कभी कभी कुछ चुगलियाँ अच्छी भी होती है दोस्तों। आज हम लोग को चुगली करनी पड़ेगी दोस्तों। देखो कैसा है, अब ये जो टाइप जो है Grammar का Indirect Speech, ये it is somewhat like चुगली करना है, यहाँ की बात वहाँ पर करना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखो सेंटेंस क्या है आपके सामने है, राहुल ने मनीष से कहा आज मैं स्कूल नहीं आऊँगा। ये राहुल ने कहा है मनीष से, राहुल ने मनीष से क्या कहा है कि आज मैं स्कूल नहीं आऊँगा भाई, ठीक है। अब हमको इसका ये जो है ना डायरेक्ट स्टेटमेंट है, डायरेक्ट बात हुई है राहुल और मनीष में, ठीक है। हम लोगों को इसका इनडायरेक्ट करना है, तो इनडायरेक्ट कैसे करेंगे? सेंटेंस क्या था, राहुल ने मनीष से कहा आज मैं स्कूल नहीं आऊंगा, अब मैं चुगली करूंगा। अरे सुन, राहुल ने मनीष को बोला कि वह उस दिन स्कूल नहीं जाएगा, ठीक है। क्या सेंटेंस है, राहुल ने मनीष से कहा कि वह उस दिन स्कूल नहीं जाएगा। देखो क्या चेंज किया मैंने, राहुल ने मनीष से कहा, और देखो ये कॉमा था ना यहाँ पर, ये ये निकाल दिया मैंने, है ना, निकाल दिया ना, और यहाँ पे की लिख दिया। राहुल ने मनीष से कहा कि वो कह रहा था आज, वो कह रहा था आज, मैंने क्या कहा उस दिन। फिर बाद में उसने क्या कहा, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, मैंने क्या बोला, वो स्कूल नहीं जाएगा, है ना। और यहाँ पे देखो क्या है, मैं स्कूल नहीं आऊंगा कहा था मैंने, मैंने चुगली क्या किया, वो स्कूल नहीं जाएगा। मतलब मालूम पड़ा क्या बदलाव किया मैंने। जब हम दो लोगों की बात किसी और को बताते हैं तब वो होता है Indirect Speech. दोनों में बात हो रही थी तो Direct Speech हो रहा था, लेकिन इनडायरेक्ट में क्या करना है हम लोगों को, तीसरे पर्सन ने चौथे को बताना है, ठीक है, किसी और बंदे को बताना है जो वहां पर नहीं था। ओके, सोहम ने आदर्श को पूछा, क्या तुम्हें आकाश का घर पता है? डायरेक्ट स्टेटमेंट है, डायरेक्टली सवाल पूछा सोहम ने आदर्श से। क्या कहा है उसने? क्या तुम्हें आकाश का घर पता है? अब मैं चुगली करूंगा, अरे सुन, सोहम ने आदर्श को पूछा कि क्या उसे आकाश का घर पता है? उसने क्या कहा था? क्या तुम्हें आकाश का घर पता है? मैंने बदलाव क्या किया? क्या उसे आकाश का घर पता है? ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को इनडायरेक्ट स्टेटमेंट करना है। ठीक है, मतलब किसी ऐसे इंसान को बताना है जो वहां पर मौजूद नहीं था। ठीक है, तो वो हो गया आपका Indirect Speech. ठीक है, तो this is how we will do चुगली। ओके, चलो यहाँ पे चुगली आप लोग को मार्क्स दिलाएगी। ओके दोस्तों, फिर आपको बाद में पता चल गया है कि यहाँ पे कुछ बदलाव करने होते हैं। तो क्या चेंज करने होते हैं? तो अक्सर क्या होता है, some student take it lightly कि कुछ नहीं पता चल गया मेरे को, मैं तेरे घर नहीं आऊँगा, ऐसे उसने कहा होगा, तो आप क्या बोलेंगे? उसने क्या कहा था? मैं तेरे घर नहीं आऊँगा। आप क्या लिखेंगे? वह उसके घर नहीं जाएगा। ठीक है, उसने कहा तुम इन कपड़ों में अच्छे दिखते हो। आंसर में क्या बोलोगे आप? वह इन कपड़ों में अच्छा दिखता है। उसने कहा था क्या तुम्हारे पापा ने तुम्हें मेरा मैसेज दिया? क्या तुम्हारे पापा ने तुम्हें मेरा मैसेज दिया? हम क्या लिखेंगे? क्या उसके पापा ने उसे उसका मैसेज दिया? It looks easy but mistake होती है थोड़ी सी, तो इसके लिए आप लोगों को ये थोड़ा सा करना पड़ेगा सीरियसली। ठीक है, तो क्या क्या चेंज होंगे देखो, अगर बोलने वाला अगर लड़का होगा तो यहाँ पर आई का ही लिखेंगे आप लोग। क्वेश्चन में अगर आई आएगा तो आप उसका क्या लिखेंगे आंसर में? ही या तो फिर शी लिखेंगे। लड़का होगा बोलने वाला तो फिर ही आएगा, फिर मैं लड़की होगी तो फिर वहां पर शी आएगा। यू का ही, शी, दे, इनमें से कुछ तो एक आएगा। अगर वो किसी एक लड़के से बात कर रहा है, मेल है जो, आप आप ही लिखेंगे। अगर वो किसी लड़की से बात कर रहा है तो फिर वहाँ पर शी लिखेंगे। सामने अगर बहुत लोगों से बात कर रहा है, एक से ज़्यादा लोगों से बात कर रहा है, दो या दो से ज़्यादा लोगों से, तब वहाँ पर दे आएगा। ठीक है, क्योंकि हिंदी की English में एक ही वर्ड है। ठीक है, लेकिन हम लोग कैसे हिंदी में मराठी में अलग अलग वर्ड्स होते हैं ना, लेकिन यहाँ पे क्या है, एक यू का मतलब सबके लिए होता है वहाँ पर, तो फिर ही शी दे आ जाएगा वहाँ पर। और देखो यू का और एक मीनिंग है, क्या? तुम्हें, तुम्हें, उन्हें। तो फिर यहाँ पर अगर वो जैसे कि ये अभी बच्चे अक्सर पूछते हैं मुझे कि सर ये फ़र्क क्या है, आपने यू का यहाँ पर ही शी दे लिखा हुआ है, नीचे जो यू लिखा हुआ है उनका हिम हार देम लिखा है, हम कौन सा वाला कब लिखेंगे, डिफरेंस क्या है। ये जो यू है ना दोस्तों, उसका मतलब होता है तुम, आप।
तुम, आप, उसका मतलब ये यू है। जैसे कि यू आर माय फ्रेंड, तुम मेरे दोस्त हो, है ना। You look nice in this clothes, तुम इन कपड़ों में अच्छे दिखते हो। मतलब ये ऊपर वाला यू जो है ना, इसका मीनिंग क्या है? तुम, ठीक है। और ये जो नीचे मीनिंग है ना, इसका मीनिंग तुम नहीं होता, इसका मीनिंग होता है तुम्हें, आपको, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है? तुम्हें। यहाँ पर English में वर्ड्स की कमी है, उनके पास में एक ही वर्ड है, यू यू। हमारे हिंदी में अलग अलग वर्ड्स है, यहाँ पर तुम, यहाँ पर तुम्हें। ओके, तो फिर हम पहचाने हैं कैसे कि ये तुम वाला यू है कि तुम्हें वाला यू है? तो दोस्तों काफ़ी आसान है। ये जो यू है ना, ये सेंटेंस के स्टार्टिंग में होगा। ये ऊपर वाला यू जो है ये सेंटेंस के स्टार्टिंग में होगा, और नीचे वाला जो यू जो है ना, जिसका मतलब तुम्हें होता है, ये सेंटेंस के बीच में एंड में होगा, ठीक है। तुम वाला you sentence के स्टार्टिंग में, तुम्हें वाला you sentence के एंड में। जब सेंटेंस के आगे स्टार्टिंग में यू आ गया तब वहां पर ही, शी, दे, इनमें से कुछ तो एक लिखो। और अगर सेंटेंस के अगर एंड में यू आ गया तो हिम, हर, देम, इनमें से कुछ तो एक लिखो सेंटेंस के मीनिंग के हिसाब से, ठीक है। चलो उसके बाद देखो अभी आगे, वी का they, my, his, her, mine, his, hers, ours, theirs, your, his, her, yours, his, her, theirs, our, their, us, them, me, him, my, him, her, myself, himself, herself, yourself, himself, herself, yourself. देखो डिफरेंस यहाँ, योरसेल्फ आप किसी एक इंसान से बात कर रहे हो, अरे you can do this yourself, अरे तू खुद कर सकता है भाई। तब यहाँ पर my self का क्या आएगा, योरसेल्फ का क्या आएगा, हिमसेल्फ, हरसेल्फ। लेकिन अगर आप एक से ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हो, अगर मैं बात कर रहा हूँ बच्चों से, अरे students you can do this yourself, तुम लोग ये खुद कर सकते हो, तब मैं एक से ज़्यादा लोगों से बात कर रहा हूँ ना, तब देखो उसका मीनिंग क्या होता है, योरसेल्फ। जब योरसेल्फ आएगा तो हिमसेल्फ हरसेल्फ लिखो, योरसेल्फ होगा तो फिर देमसेल्फ लिखो, our self, themselves. Am is का वॉज होगा, आर का वॉज तो फिर वर, इनमें से कुछ तो एक होगा सेंटेंस के हिसाब से, ठीक है। वॉज वर का हैड बीन, will शाल का would, have has had, don't doesn't didn't, देखो सबका पास्ट टेंस कर दिया मैंने, पास्ट टेंस कर दिया है। फिर बाद में डिडंट होगा ना क्वेश्चन में, तो उसको क्या लिखेंगे आप लोग, हैडंट प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। कैन का कुड, मे, माइट, मस्ट का हैड टू, सिंपल प्रेजेंट होगा क्वेश्चन में तो उसका सिंपल पास्ट कर दो, सिंपल पास्ट आएगा क्वेश्चन में तो उसका पास्ट परफेक्ट कर दो। क्वेश्चन में हियर आएगा तो आप वहां पर देयर लिखेंगे, दिस का दैट लिखेंगे, दीज का दोज, नाउ का देन, दस का सो, <laughs> दस का सो, एगो का बिफोर, टुडे का दैट डे, टू नाइट का दैट नाइट, टुमारो का द नेक्स्ट डे, यस्टरडे का द डे बिफोर, The day after tomorrow मतलब क्या, आने वाला परसों, तो उस समय हम लोग यहाँ पे लिखेंगे two days after. The day before yesterday, two days before. Last word होगा ना, जैसे कि last week, last year, last month, तो फिर क्या लिखेंगे यहाँ पर, द प्रीवियस. जैसे कि last night, the previous night, last year, the previous year, ठीक है, last week, the previous week. Come का सेंटेंस के हिसाब से गो भी होता है कभी कभी, ठीक है। अब हम देखेंगे, मैंने लिखा था, देखो यहाँ पे लिखा था सिंपल प्रेजेंट का सिंपल पास्ट बनेगा, सिंपल पास्ट का पास्ट परफेक्ट बनेगा। सर हम लोगों को तो यही नहीं पता कि सिंपल प्रेजेंट कैसे बनता है, सिंपल पास्ट कैसे होता है। तो देखो यहाँ पे तो लिखा है मैंने, सिंपल प्रेजेंट मतलब सब्जेक्ट प्लस वर्ब का first form, S form, fifth form. और सिंपल पास्ट बनाओगे, कैसे बनाओगे, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकंड फॉर्म लिखोगे, ठीक है। वैसे यहाँ पे सिंपल पास्ट अगर आया क्वेश्चन में तो आप उसका लिखेंगे पास्ट परफेक्ट। सिंपल पास्ट का पास्ट परफेक्ट बनेगा। अब पास्ट परफेक्ट का फॉर्मूला क्या है, subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। ये आपका काम आसान हो गया। क्वेश्चन जो होगा आप उसका एसर्टिव बनाएंगे, एक्सक्लेमेटरी होगा आप उसका एसर्टिव बनाएंगे। कैसे बनाएंगे हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। ओके, आप लोगों का Indirect Speech का पूरा टेंशन हमेशा के लिए, जिंदगी भर के लिए खत्म करना है आज हम लोगों को, ठीक है। देखो तो ये बदलाव होते रहेंगे। अब आप अगला पॉइंट, Indirect Speech के टोटल टाइप कितने हैं, पांच। First type assertive, second type verbal question, third type W H question, fourth type imperative, fifth type exclamatory. जब भी आप लोगों को क्वेश्चन आएगा तो देखो कि वो सेंटेंस इन पांचों में से कौन से टाइप का है। कि सर लेकिन कैसे पहचानेंगे कि कौन से टाइप का है, कुछ तो आइडिया है, आइडिया है। पहचानने के लिए आपका काम यहां पर आसान कर दिया है। एसर्टिव का सेंटेंस जब होता है ना, एसर्टिव के सेंटेंस में R S starts with a subject. R S ये क्या होता है, देखो ये जो लिखा है ना, Shreyas said to Piyush, grammatical language में इसे कहते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। क्या कहते हैं इसको, रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। ये जो हिस्सा है ना, Shreyas said to Piyush, Manish said to Pankaj, Ajay said to Vijay, ये सब होता है ना, तो उसे कहते हैं ग्रामेटिकल लैंग्वेज से कहते हैं reporting verb. Okay, reporting verb. और उसने जो सेंटेंस जो बोला है ना, जो उसके मुंह से निकला सेंटेंस, ये जो लिखा है इन डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, ये दोनों डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो लिखा है ना सेंटेंस, उसे कहते हैं Reported Speech. ठीक है, इसे कहते हैं Reported Speech.
तो रिपोर्टिंग वर्ब और Reported Speech. तो जब कभी भी आप देखोगे कि आपके Reported Speech की स्टार्टिंग किसी नाउन से हो रही है, किससे हो रही है, किसी नाउन से हो रही है, तो अब आप वहां पर समझो कि वो सेंटेंस जो है वो असर्टिव टाइप है, पहला वाला टाइप है। कैसे पहचानेंगे? Reported Speech की स्टार्टिंग किसी नाउन से हो रही है, जैसे कि नाउन है तो फिर प्रोनाउन, ओके, नाउन है तो फिर प्रोनाउन, नाउन मतलब नाम, प्रोनाउन मतलब क्या, सर्वनाम, ठीक है। I, you, he, she, we, they, it किसी का नेम होगा। Shreyas my friend, bird, animal, plant, thing, वो सब उसमें आ गया ना, ना इसमें नाउन में, प्रोनाउन में, ओके। तो जब उनसे शुरुआत होती होगी Reported Speech की, वो क्या है, वो असर्टिव टाइप है, ओके। आप लोगों का असर्टिव टाइप पहचानना आसान हो गया। एग्जाम्पल आपके सामने है, Shreyas said to Piyush I am busy today, okay. चलो अभी सेकंड टाइप कौन सा है, वर्बल क्वेश्चन। इसको कैसे पहचानेंगे सर? आपके सामने देखो क्या लिखा है, देखो यहां पर verbal question, reported speech starts with helping verb. Reported speech मतलब कौन सा, ये डबल कॉमा के अंदर वाला ये सेंटेंस। तो उसकी स्टार्टिंग जब हेल्पिंग वर्ब से होती होगी ना, तब वो होगा वर्बल क्वेश्चन, सेकंड टाइप, ठीक है। अब देखो ना, यहाँ पर Reported Speech की स्टार्टिंग किससे हो रही है, विल से हो रही है। नंदिनी सेड टू सोनाली, ये रिपोर्टिंग वर्ब है। विल यू कम टुमारो, ये Reported Speech है, आर एस, ठीक है। शॉर्टकट में मैं आर एस कहूंगा, आप लोग समझ जाओ। तो फिर वो शुरू हो रहा है विल से, जो कि हेल्पिंग वर्ब है। हेल्पिंग को पता ना आप लोग को, am, is, are, was, were, will, would, shall, should, ठीक है। तो फिर वैसा ये हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा है, मतलब ये वर्बल क्वेश्चन है, ठीक है। Now W H question, how to identify W question type, कैसे पहचानेंगे, उसके भी सिम्टम है। क्या सिम्टम देखो, डब्ल्यू एच क्वेश्चन में reported speech starts with a W H word, ठीक है। डब्ल्यू एच क्वेश्चन में Reported Speech जो होता है ना, मतलब ये डबल कॉमा के अंदर वाला Reported Speech स्टार्टिंग किससे हो रहा है, डब्ल्यू एच वर्ड से। Why, where, which, when, who, how, how many, ये सब, ये सब क्या डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच वर्ड से, ओके। जब उससे शुरू होगा तो होगा डब्ल्यू एच क्वेश्चन टाइप। तीसरा टाइप कौन सा है, इंपेरेटिव। इंपेरेटिव में पहचानना आसान होता है बहुत। देखो क्या है, इंपेरेटिव में reported speech starts with verb, please, don't, let's, let. जब इनसे शुरू होगा ना आपका Reported Speech, मतलब वो होगा इंपेरेटिव, ठीक है। In this you tell somebody to do something और नॉट टू डू समथिंग. आप किसी को कुछ करने के लिए बोलते हो, दरवाजा खोल, नोटबुक में नाम लिख, पानी पी, दस रुपये दे, उसको लेकर आ, उसको फांसी पे चढ़ा दो। आप किसी को कुछ करने के लिए बोलते हो या तो फिर ना करने के लिए बोलते हो। लेक्चर में मस्ती मत करा, लेट मत आ, डरना मत। तो आप किसी को कुछ ना करने के लिए बोलते हो। जब आप किसी को कुछ करने के लिए या तो फिर ना करने के लिए बोलते हो, मना करते हो, तब वो होता है इंपेरेटिव सेंटेंस। तरीका ये देखो आपके सामने है, स्टार्टिंग में ये सब रहेंगे। Reported Speech के स्टार्टिंग में अगर आपको यहाँ पर verb please, don't, let's, let होगा तो फिर वो है टाइप इंपेरेटिव। ओके, एग्जाम्पल देखो, Ajay said to his friend, Ajay ने अपने दोस्त से कहा ओपन द डोर, डोर खोल। कहा है ना बोलने के लिए, फिर देखो खोलने के लिए, तो फिर मतलब ये है इंपेरेटिव सेंटेंस। ठीक है, और लास्ट वाला तो एकदम इजी, इजीएस्ट। एक्सक्लेमेटरी क्या होगा? Reported speech has a exclamatory sign, उसमें ऐसा कुछ तो सेंटेंस होगा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, इस पे साइन होगा, तो मतलब ये एक्सक्लेमेटरी, मतलब पहचान का तरीका अच्छा आप लोग को इजी बताया तरीका मैंने। ठीक है, this is how you can find out कि वो टाइप कौन सा है करके, assertive, verbal question, W H question और इंपेरेटिव। ओके दोस्तों, अब आगे जाएंगे। पहला टाइप कौन सा था? अभी एक एग्जांपल दिया मैंने यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी का। Mrs Kaushik said how lucky you are. Mrs Kaushik, Kaushik ने कहा तुम कितने नसीबवान हो, कितने भाग्यशाली हो। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, मतलब ये क्या है, एक्सक्लेमेटरी टाइप है। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, एक एक टाइप का पोस्टमार्टम करेंगे। ऐसा पोस्टमार्टम करेंगे कि आपका कोई भी हाफ मार्क भी आपका कट नहीं कर पाएगा, आपको पूरे आउट ऑफ मार्क्स मिलेंगे उसमें। ठीक है, देखो फर्स्ट टाइप कौन सा है, एसर्टिव। कैसे पहचाना है? Reported speech starts with subject. वापस यहाँ पे मैं नाउन लिखूंगा, जो पीडीएफ आपको मिलेगा ना उसमें यहाँ पे आपको नाउन लिख के मिलेगा। ठीक है, नाउन है तो फिर प्रोनाउन। ओके, तो फिर एसर्टिव टाइप वो होता है। फर्स्ट रूल, एसर्टिव में जब कभी भी क्वेश्चन में सेज होगा, आंसर में सेज लिखो, या तो फिर कभी कभी टेल्स भी लिख सकते हो, आ सकता है, लिखना पड़ेगा। कैसे? जब बोलने वाले का सिर्फ जिक्र होगा ना, सिर्फ बोलने वाले का नाम है, जैसे कि Rahul says I am busy, my sister says we will go to Pune. इसमें सिर्फ बोलने वाले का जिक्र है, सुनने वाले का जिक्र नहीं है, तो आप लोग को वहां पर सेज का सेज ही रहेगा। लेकिन अभी सुनो, हाँ, राहुल सेज और ऐसे डबल कॉमा करने के बाद अंदर लिखा होगा, जैसे कि राहुल सेज गणेश, हे गणेश, You are very selfish. Ganesh you are very selfish. अब देखो यहां पर कौन बोल रहा है? राहुल। और सुन कौन रहा है? गणेश। माना कि मैंने सुनने वाले का नाम डबल कॉमा के अंदर लिखा हुआ है, लेकिन सुनने वाले का जिक्र है ना, सुनने वाला यहाँ पे लिखा है ना, तो फिर आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? सेज का क्या आ जाएगा? टेल्स आ जाएगा। ठीक है, जब सुनने वाले का नाम नहीं रहेगा, सिर्फ बोलने वाला लिखा रहेगा, तो सेज का सेज ही लिखो। जो बोलने वाले का भी जिक्र है और सुनने वाले का भी जिक्र है वहां पे लिखा हुआ है, तो फिर वहां पर क्या आ जाएगा? टेल्स आ जाएगा। ठीक है, ऐसा है वो। सेज टू का टेल्स, सेड का भी वैसे ही, कभी कभी सेड भी आएगा, कभी कभी टोल्ड भी आएगा। तो सेड कब आएगा? जब सिर्फ बोलने वाले का जिक्र है। Prathamesh said I am busy, said का सेड ही रहेगा, लेकिन प्रथमेश सेड और डबल कॉमा के अंदर लिखा हुआ है I am busy mummy, mummy का नाम लिखा है ना, मम्मी है ना यहाँ पर, प्रथमेश और मम्मी, तो फिर टोल्ड आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, ऐसा है। और सेड टू का तो टोल्ड, आप तो स्मार्ट हो, पता है आप लोगों को कैसा आएगा वो। Will say का will say, शाल से का शाल से, क्वेश्चन में शाल से आ गया, आंसर शाल से आ जाएगा। ठीक है, ये डिफरेंस याद रखो। अगला रूल, दो चीज़ों को जोड़ने के लिए कुछ तो ग्लू चाहिए ना, फेविकोल टाइप। तो वैसे यहाँ पर दो सेंटेंस को जोड़ने के लिए, मतलब रिपोर्टिंग वर्ब और Reported Speech, इनको जोड़ने के लिए क्या, रिपोर्टिंग वर्ब और Reported Speech, रिपोर्टिंग वर्ब और Reported Speech, इनको जोड़ने के लिए कंजंक्शन चाहिए। तो यहाँ पर कंजंक्शन हम लोग क्या यूज करेंगे? That. एसर्टिव में कंजंक्शन दैट यूज करते हैं। ठीक है, और वर्बल क्वेश्चन है ना, उसके लिए अलग है, डब्ल्यू एच के लिए अलग है, सबके लिए फेविकॉल अलग अलग है। तो इसके लिए कौन सा कौन सा आ रहा है फेविकॉल? दैट आ रहा है। ठीक है, चलो आगे। अब rule one, when reporting verb will have says, says to, will say, shall say, the tense in the reported speech will not change. अगर रिपोर्टिंग वर्ब में says, says to, will say, shall say है तो Reported Speech का टेंस बदलने का नहीं, टेंस बदलेगा नहीं, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है और फ्यूचर टेंस में है। रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है और फ्यूचर टेंस में है, इसके लिए अंदर का डबल कॉमा के अंदर का टेंस नौको बदलो, बदलने का नहीं, जो टेंस वैसा है वैसे ही रखो। आप बोलोगे सर मेरे को तो टेंस ही नहीं मालूम पड़ता कैसे पहचानने का। अरे भाई, टेंस पहचानना रहेगा ना, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब को देखो। हेल्पिंग वर्ब बताएगा आपको कि वो टेंस कौन सा है। टेंस बदलना होगा ना तो हेल्पिंग वर्ब को बदलो, टेंस बदल जाएगा आपका।
और जैसे कि we can reach on time, तो इसमें हेल्पिंग कौन सा है? कैन, तो उसको बदलो, कैन का कुड कर दो भाई, टेंस बदल जाएगा। She is my friend, is है तो इज का पास्ट टेंस कर दो वॉज, इज को बदलना पड़ेगा। You are deceiving me, तुम मुझे उल्लू बना रहे हो, तो इसमें आर है, आर को पास्ट टेंस कर दो। किसी ने कहा कि टेंस बदलो तो इनको बदलना पड़ता है हेल्पिंग वर्ब को, लेकिन कभी कभी यहाँ सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं होता, तब मेन वर्ब को पकड़ो। We know him, इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो फिर नो को पास्ट टेंस में डाल दो, नो का पास्ट टेंस का हो जाएगा न्यू, we knew him, ठीक है। ही प्लेज फुटबॉल, इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं है, डायरेक्ट प्ले लिखा हुआ है, ही प्लेज फुटबॉल, तो प्ले को डाल दो पास्ट टेंस में, ही प्लेड फुटबॉल। मालूम पड़ा? तो याद रखो क्या कहा मैंने, जब says, says to, will say, shall say होगा तो अंदर का टेंस बदलना नहीं है। ओके, तो देखो Rahul says I am busy, Rahul कहता है कि मैं बिजी हूं। तो पहला काम क्या अपना, पहले पहचानो कि इन पांचों में से कौन सा टाइप है, एसर्टिव है कि वर्बल है कि डब्ल्यू एच है कि इंपेरेटिव है कि एक्सक्लेमेटरी है। तो देखो ये है एसर्टिव टाइप। कैसे पहचाना? क्योंकि Reported Speech की स्टार्टिंग किससे हो रहा है? नाउन से हो रहा है। Reported Speech का स्टार्टिंग नाउन से हो रहा है ना, तो इसके लिए क्या है, ये एसर्टिव टाइप है। देखो ना, Rahul says I am busy, pronoun starting में आ गया ना। जब Reported Speech का स्टार्टिंग में नाउन प्रोनाउन आ गया मतलब वो है एसर्टिव टाइप, ठीक है। अब ये रूल वन टू थ्री फोर कौन सा रूल है? रूल वन है। रूल वन क्या कह रहा था? जब says, says to, will say, shall say होगा तो अंदर का टेंस ना को बदलो, बदलने का नहीं। फिर देखो यहाँ पर क्या आ गया भाई, सेज, ओके, तो फिर अंदर का टेंस नहीं बदलना आप लोग को। राहुल सेज, जवाब में क्या आ गया? राहुल सेज। ये कॉमा कट हो जाएगा पूरा, ये कॉमा ऊपर का डबल इन्वर्टेड कॉमा कट हो जाएगा। फिर बीच में फेविकोल क्या आएगा? फेविकोल दैट, दैट आ गया, ठीक है। राहुल सेज, कॉमा हट गया, दैट आ गया बीच में, कंजंक्शन दैट आ गया। फिर बाद में वो बोल रहा है आई एम हैप्पी, हम क्या बोलेंगे? ही, आई के बदले क्या लिखा हमने? ही। फिर बाद में प्रेजेंट टेंस लिखना है, पास्ट टेंस लिखना नहीं है, तो फिर एम का एम तो लिखूंगा नहीं मैं, जमेगा नहीं, ही के सामने एम नहीं चलेगा। ही का क्या आएगा? प्रेजेंट टेंस वाला क्या आएगा? प्रेजेंट टेंस वाला इज आएगा, ही इज हैप्पी। वो कह रहा था आई एम हैप्पी, हमने बना दिया ही इज हैप्पी, ठीक है। ये आपका आंसर बनकर एंड में फुल स्टॉप आना चाहिए, ये पूरा कॉमा हट जाएगा आंसर में, ओके। ये हमारा आंसर है। Kavita miss says to Pinky, you look nice in this clothes. Kavita miss Pinky से कहती है तुम तो इन कपड़ों में अच्छी दिखती हो।
पहला क्या काम है हमारा, टाइप पहचानो, assertive, verbal, W H, imperative की एक्सक्लेमेटरी, एसर्टिव। कैसे पहचाना? बिकॉज Reported Speech स्टार्ट हो रहा है प्रोनाउन से, है ना, यू, इसके लिए। अब इसमें रूल क्या कह रहा है, says, says to, will say, shall say होगा तो अंदर का टेंस आप लोगों को नहीं बदलना है, तो नहीं बदलेंगे हम लोग। पहले देखो Kavita miss, Kavita miss, says to का, सेज टू का क्या बन गया, टेल्स, कविता मिस टेल्स। फिर बाद में Pinky, Kavita miss says to का टेल्स पिंकी, दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए कंजंक्शन दैट आ गया। फिर यहाँ पे लिखा हुआ you look nice in this clothes, लेकिन हम यू का क्या करेंगे, वो गर्ल से बात कर रही है ना, लड़की से बात कर रही है, तो फिर देखो यू का देखो क्या लिस्ट में चेक करो, लिस्ट में यहाँ पर देखो यू कहाँ गया, हाँ यू, यू का ही शी दे और हिम हर देम भी आएगा, लेकिन वो you starting में है ना सेंटेंस के, तो फिर इसमें से लिखना पड़ेगा हम लोग को। तो ही लिखो कि शी लिखो कि दे लिखो, तो पिंकी से बात कर रहे हैं ना, तो फिर पिंकी तो लड़की है, तो फिर देखो कविता मिस पिंकी से बात कर रही है, तो पिंकी तो लड़की है, तो यहाँ पे शी आएगा, ठीक है, ऐसा है। Kavita miss tells Pinky that she, फिर बाद में लुक का लुक ही लिखा था मैंने, लेकिन शी है इसके लिए यहाँ पर एस फॉर्म आएगा, फिफ्थ फॉर्म आएगा, ठीक है। She looks nice in these का दोज, ऊपर लिस्ट में है दीज का those clothes, okay, she looks nice in those clothes, मैंने टेंस बदला नहीं। ये देखो, Soham says to his friends, Soham अपने दोस्तों से कहता है वी लिव इन मुंबई, हम लोग मुंबई में रहते हैं। सेंटेंस के देखकर पहचानो कि ये टाइप कौन सा है, assertive, verbal, W H, imperative के एक्सक्लेमेटरी। तो दोस्तों ये एसर्टिव टाइप है। कैसे पहचाना, स्टार्टिंग में क्या आ रहा है, स्टार्टिंग में प्रोनाउन आ रहा है, ठीक है, मतलब ये है एसर्टिव टाइप। रूल क्या कह रहा है, पहले सोहम, सोहम सेज टू को जोड़ के क्या बनेगा, टेल्स हिज फ्रेंड्स। यहाँ पे बीच में फेविकोल क्या आएगा, फेविकोल कंजंक्शन क्या आएगा, दैट। फिर बाद में वो बोल रहा है वी, वी का आएगा दे, ऊपर लिस्ट में है दे। फिर बाद में प्रेजेंट टेंस ही चाहिए ना, टेंस बदलना नहीं है हम लोग को, क्योंकि यहाँ पे सेज टू है, है ना, फिर लिव का लिव ही रहेगा, दे लिव इन मुंबई, ठीक है। हमने ये रूल वन में टेंस चेंज करना ही नहीं है। टेंस क्यों नहीं चेंज करना है, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब में says, says to, will say, shall say है, इसके लिए, ओके। अब ये देखो, Mrs Mishra will say I don't have any problem with this. Mrs Mishra कहेगी कि मुझे इसके साथ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों गौर से देखो कौन सा टाइप है, ये टाइप है पहला, कौन सा वाला, एसर्टिव। कैसे पहचाना, क्योंकि Reported Speech के स्टार्टिंग में कोई प्रोनाउन आया है आई, ठीक है। अब देखो फार्मूला क्या बोल रहा है हिसाब से, Mrs Mishra will say, will say का will say ही रहेगा, लिखा है मैंने।
मेरे मन का कुछ भी नहीं है, will say rule के हिसाब से चलो। Mrs Mishra will say, conjunction क्या आएगा फेविकॉल, दैट, वो कह रही है आई, लेकिन वो तो फीमेल है तो यहाँ पे आ गया शी। वो कह रही है I don't have any problem, लेकिन शी के साथ में डोंट नहीं लगेगा, डजेंट लगेगा। डोंट लगता है सिर्फ आई के साथ, I, you, we, they, plural, एक से ज्यादा, इनके साथ में डोंट आता है। यहाँ पे शी है तो यहाँ पे डजेंट आएगा, ठीक है। आगे एनी प्रॉब्लम विद दिस, लेकिन दिस का देखो क्या है, दैट है, लिस्ट में है, ठीक है। ऐसे कुछ फोर्टी, फोर्टी फाइव चेंजेस है ना, दिस का दैट, आई का ही, शी, सब लिस्ट में है ऊपर, उसको जरा गो थ्रू करो, ठीक है दोस्तों। तो ये है एसर्टिव का, Indirect Speech का फर्स्ट टाइप एसर्टिव। एसर्टिव का फर्स्ट रूल हो गया। ऐसा रूल टू है एसर्टिव का, रूल थ्री, रूल फोर, रूल फाइव और रूल सिक्स, रूल सेवन, ठीक है। लेकिन बोर्ड का, स्कूल कॉलेज का फेवरेट ये पांचों में से फर्स्ट टाइप ही है, कौन सा वाला है, एसर्टिव, ठीक है। उसमें से भी ये ज़्यादा फेवरेट है रूल वन, ओके दोस्तों। तो आई होप आप लेक्चर देखते रहोगे, उसको बार बार रिवाइज करो। Keep watching, all the best, thank you.